जगत में प्रतेइक वेक्ति को किसी ना किसी प्रकार की निर्बलता अवश्य होती है। जैसे कोई बहुत तेजी से दौर नहीं पाता तो कोई अधिक भार नहीं उठा पाता। कोई आसाध्धे रोग से पीडित रहता है तो कोई बड़े हुए पाठों को स्मरण में नहीं रख पाता। ऐसे अनेकों धारन और भी हैं। क्या आप किसी ऐसे वेक्ति को जानते हैं। जिसे सब कुछ प्राप्त हो। और हम जीवन की उस एक निर्बलता को जीवन का केंद्र मान कर जीते हैं। इस कारणवश रिदे में दुख और असंतोश हैता है सदा। निर्बलता मनुष्य को जन से अथवा संजोग से प्राप्त होती है। किन्तु उस निर्बलता को मनुष्य का मन अपनी मर्यादा बना लेता है। किन्तु कुछ वेक्ति ऐसे भी होते हैं। जो अपने पुरुशार्थ और श्रम से उस निर्बलता को पराजित कर देते हैं। क्या भेद हैं उनमें और अन्ने लोगों में। कि यह आपने कभी विचार किया है। सरल साउत्तर है इसका। जो वेक्ति निर्बलता से पराजित नहीं होता। जो पुरुशार्थ करने का साहस रखता है रुदय में। वो निर्बलता को पार कर जाता है। और पात निर्बलता अवश्य इश्वर देता है। उली मेंद्वर थूएरा रष्याई हुषिए झीज फियू सुनक्त्त्त्त्तत्त्त्तत्त झाल झाल झाल